पंजाबी की एक सेइंग है कि ਉਮਰ ਹੋਈ ਦਸ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰੇ ਹੱਸ ਹੱਸ, ਉਮਰ ਹੋਈ ਵੀਹ ਇੰਜ ਲੱਗੇ ਜਿਵੇਂ ਬੇਲੀ ਚੋਂ ਨਿਕਲਿਆ ਸ਼ੀਂਹ, ਉਮਰ ਹੋਈ ਤੀਹ ਤੇ ਮਾਰੇ ਅੱਡੀ ਤੋੜੇ ਹੀ, ਉਮਰ ਹੋਈ ਚਾਲੀ ਤੇ ਗੱਲ ਪੈ ਗਈ ਪੰਜਾਲੀ, ਉਮਰ ਹੋਈ ਪੰਜਾਹ ਤੇ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਰਾਹ, ਉਮਰ ਹੋਈ ਸੱਠ ਤੇ ਹੱਥ 'ਚ ਆ ਗਈ ਲੱਠ। नाज़रीन जी, हम जब बलूग़त की तरफ जा रहे होते हैं तो उस वक्त तो हमारे कंधों पे, हमारे दिमाग में, पूरे जिस्म जान में एक अर्ज लगी होती है कि हमने आगे बढ़ना है, बड़ा बनना है, पढ़ना है, लिखना है, ये काम करना है, वो काम करना है, अफसर बनना है। और ज़हनी तौर पे इतना बोझ होता है कि किसी और तरफ तवज्जो ही नहीं होती सिवाय पढ़ाई के या थोड़ी बहुत जो फिज़िकल एक्टिविटी होती है उस तरफ। और जब हमें होश आती है, हम थोड़ा सा सेटल होते हैं, तो पता लगता है कि ये बच्चों का बोझ और फलाना और फलाना, और उस ज़माना वो होता है जब हम अचानक महसूस करने लगते हैं कि हमारी एनर्जी एकदम कम क्यों हो गई है, हमारे में वो ताकत नहीं रही, हमारी जो एस्टीम है that one feels very low. बाल सर से उड़ने लगते हैं, पहले आगे से जाते हैं, फिर सेंटर से जाते हैं और फिर आहिस्ता आहिस्ता गंजा होने लगता है आदमी, बाल बहुत कम लगते हैं। अगर नॉर्मल में ये पचास से सौ गिरें तो that is average, लेकिन अगर इससे ज़्यादा गिरें तो फिर वो हेयर फॉलिकल्स जो होते हैं वो इतने ज़्यादा पैदा नहीं कर सकते और गंजे होने की तरफ चला जाए। इसी तरह कुछ लोगों का मूड ऑफ रहने लगता है, डिप्रेशन, एंग्जाइटी, स्ट्रेस का शिकार होने लगते हैं, इरिटेशन आने लगती है, बात किसी को काम को करने को दिल नहीं करता, ताकत जिस सब में अपनी वो एनर्जी महसूस ही नहीं होती कि कुछ कर सके, और हर वक्त ज़हन उलझता रहता है कि अभी करे क्या। मैं इन चीज़ों की तरफ थोड़ा सा आपकी तवज्जो लाना चाहता हूँ कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमारी जवानी के साथ ही बलूग़त की एज में पहुँचने के बाद ही कुछ चीज़ों का अगर हम ख्याल रखें, और उसमें सिर्फ आज मैं लूँगा एक बहुत इम्पोर्टेंट विटामिन और एक बहुत इम्पोर्टेंट हार्मोन। हार्मोन वो ये बेसिकली मेरा प्रोग्राम फॉर द मेल मेरे लिसनर्स के लिए है, तो मैं उनकी बात करूँगा और उनकी तरफ ये चंद एक तवज्जो उनकी मबजूल कराना चाहूँगा। एक हार्मोन और एक विटामिन, सिर्फ उसको लूँगा, बाकी चीज़ें बाद में बात करूँगा किसी और वीडियो में। और मैं पहले भी आपसे बातचीत करता रहता हूँ, इन चीज़ों पे तवज्जो दिलाता रहता हूँ, लेकिन आज मैं इन जो अभी मैंने बातें की और सारे सामने जो लिखी हुई चार्ट पे हैं, आप उनकी तरफ तवज्जो दीजिए कि ये क्यों होता है। एक्चुअली जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट हार्मोन पूरी बॉडी को अफेक्ट करने लगता है, फॉर यानी बालों को भी अफेक्ट करने लगता है, मूड को भी अफेक्ट करने लगता है, एनर्जी को भी अफेक्ट करने लगता है, that is जिसकी तरफ हम बिल्कुल सोच नहीं सकते, that is low testosterone level. Low testosterone level जब हो जाता है, कैसे?
ये बलोगत की उम्र तक बढ़ने तक 20 साल तक तो बहुत बढ़ता है, जब आवाज़ भारी होने लगती है, हमारे बाल आप देखते हैं बच्चों के बढ़ने लगते हैं, मूँछों पे आ जाते हैं और दाढ़ी सारा कुछ आ, आने लगता है, बाल, आवाज़ भारी हो गई, एनर्जी महसूस करने लगती। लेकिन जैसे ही 30 साल की उम्र होती है, ये Testosterone Level कम होने लगता है। On the average as per research ये 1% एवरी ईयर ड्रॉप हो जाता है। जैसा कि आप चार्ट पे देखते हैं 30 के बाद ये कम होने लगता है। जब ये कम होने लगता है तो उसके बाद बहुत से अफेक्ट्स इसमें आ जाते हैं, यानी ये जितने तमाम इफेक्ट बताए हैं, बाल भी कम होने लगते हैं। जहाँ इसने बलोगत में बढ़ते हुए जब ये Testosterone Level बढ़ रहा था तो बाल ज़्यादा आने लगते हैं जिस्म पे, और जब ये कम होने लगता है तो बाल भी गिरने लगते हैं, मूड भी ख़राब होने लगता है, एनर्जी जो पहले बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी इसकी वजह से, इसके बढ़ने की वजह से वो एकदम कम होने लगती। और जब कम होने लगती है तो इसके कुछ बाद में साइड इफ़ेक्ट्स भी आते हैं, लाइट से इनफर्टिलिटी, लो लिबिडो, और सारे इफ़ेक्ट्स जब आने लगते हैं तो इनके कुछ असरात जो हैं उनको हम ओवरकम कर सकते हैं अगर हम थोड़ा सा कॉन्शियस हो। अच्छा, अब कैसे कॉन्शियस? कुछ चीज़ों की वजह से, यानी मत हम बाल गिरने को भी रोक सकते हैं अगर इन चीज़ों की, इन चीज़ों को सिर्फ एक चीज़, इस एक हार्मोन का ख्याल कर लें। बहुत से हार्मोन्स पैदा होते हैं, लेकिन मैं ये most essential hormone I thought के I could invite your attention towards it, that is testosterone level. जब ये कम होने लगता है, जैसा कि आप चार्ट पे देख रहे हैं, तो उसके बाद इसको how can we maintain, how can we improve it. और उसमें सबसे पहले मोस्ट इम्पॉर्टेंट विटामिन मैं दूंगा, वो नाम लूंगा जो अगेन बेसिकली काउंट होता है कि हड्डियों की कमज़ोरी के लिए, that is vitamin D. उसका अगर आप लेवल थोड़ा बेहतर रखें, यानी विद इन लिमिट रखें, उससे भी ये लेवल बेहतर हो जाता है Testosterone का, और ये प्रॉब्लम नहीं आते। विटामिन डी की कमी ना सिर्फ हमारी हड्डियों कमज़ोर करती है बल्कि इसको भी ऊपर रखती है। फिर कुछ एंटीऑक्सीडेंट्स का इस्तेमाल मैं रिकमेंड करना चाहूँगा, उसमें विटामिन ए इंतहाई इम्पॉर्टेंट है और कुछ चीज़ों में ये अबंडेंस में पाया जाता है, लाइक इवन गाजर आजकल अवेलेबल है, उसमें आपकी ये आँखों की जो कमज़ोरी महसूस होने लगती है वो भी इसी वजह से महसूस होने लगती है। और ये अनार वगैरह में, आम वगैरह में, हर एक चीज़ों में ये आता है, और कुछ वेजिटेबल्स वगैरह में भी। इसी तरह ये जितने एंटीऑक्सीडेंट्स हैं ये हमारे जिस्म की तोड़ फोड़ को रोकते हैं, हमारी इवन स्किन वीक हो जाती है उनको रोकते हैं, जो तोड़ फोड़ हमारे अंदर से हो रही होती है सेल्स में, मॉलिक्यूल्स में, ये सबको रोकते हैं। एंड वो विटामिन्स हैं vitamin A, C, D, E, selenium. और ये एंटीऑक्सीडेंट सिर्फ इसलिए कहलाते हैं कि ये जो ऑक्सीडेशन हमारे मॉलिक्यूल्स में हो रही होती है, जैसे कि आप देख रहे हैं चार्ट में कि जो उसमें टूट फूट हो रही होती है हमारे जिस्म, सेल्स की, उनको रोकते हैं। अगर सिर्फ इन्हीं को आप थोड़ी सी तवज्जो दें, और ये आम चीज़ें हैं, लेट्स से विटामिन डी किस में है? धूप की शुआ में। हमारे बचपन में तो सारे लोग फील्ड में खेलते थे, लेकिन ऑफ कोर्स आपकी प्रायोरिटीज़ अपनी हैं। I don't stop you from, I don't ask you to not to play with computer and mobiles. आप उस पर काम ज़रूर करें, असेंशियल है, लेकिन थोड़ा सा टाइम नेचर के मुताबिक विटामिन डी के बगैर कुछ जज़ब नहीं होता, and that is from the sun rays mostly. थोड़ी बहुत मछली अंडे में भी होती है और हमारी स्किन पैदा करती है in response to the sun rays. थोड़ा सा उसकी तरफ तवज्जो भी दे दें। और ये जो बाकी चीज़ें हैं, लेट्स से विटामिन ए की मैंने बात की, सी जो है अबंडेंस इन और जूसी चीज़ों में बहुत ज़्यादा विटामिन सी होता है। डी का मैं बता चुका हूँ। इसी तरह विटामिन ई इम्पॉर्टेंट है, जो आपकी स्किन को भी मेंटेन करता है, फर्टिलिटी को भी मेंटेन करता है, लिबिडो को भी मेंटेन करता है, Testosterone Level को भी मेंटेन करता है। इन सब चीज़ों को मैं मैं चंद एक चीज़ें आपको इसमें और बताना चाहता हूँ जो आपकी इस लेवल को बेहतर रखेगा। दैट इज़, अगर आप प्याज ही सिर्फ ले लें, प्याज और उसको काट के, और हंडिया में पकता ही है प्याज, उसकी अफादियत उतनी नहीं रहती जब हंडिया में पकता है। अगर आप उसको कच्चा, जैसे कि सलाद की शक्ल में होता है, खाएं तो उसमें ऐसी चीज़ें हैं, उसमें से L H pineal glands release करते हैं, जो सिग्नल होता है, सिग्नल होता है इस चीज़ का कि Testosterone Level पैदा हों और बढ़े। पाइनियल ग्लैंड्स आपके जब ये एल एच का सिग्नल देते हैं तो उससे आपके Testosterone Level बढ़ते हैं। और प्याज एक कॉमन सी चीज़ है, और ये एक और बहुत अच्छी चीज़ करता है। ये क्या करता है? आपकी इवन नाइट्रिक ऑक्साइड आपको देता है। नाइट्रिक ऑक्साइड क्या है? आप ये वियाग्रा और ये सियालिस और ये चीज़ें जो लेते हैं, ये क्या करते हैं, उनमें क्या होता है, इनमें नाइट्रिक ऑक्साइड डायलेट करने के लिए ब्लड वेसल्स को, ब्लड वेसल्स को जब ये डायलेट करता है तो उससे आपको ये अफादियत जो है, ये फ़ायदे जो है मिलते हैं। और ये केमिकल नाइट्रिक ऑक्साइड इसमें भी होता है, यानी प्याज। फिर जिंजर, अदरक, इसका इस्तेमाल थोड़ा सा बढ़ा दीजिए। जिंक एक इंतहाई अहम चीज़ है इस लो Testosterone Level को बढ़ाने के लिए। और मैं यहाँ पे इसका लेवल भी दे दूँ, for male it is from 280 to 1100, और जो two eighty to 1100 nanogram per decilitre, और लेडीज़ में it is up to 70 on. उनको भी थोड़ा बहुत ये लेवल चाहिए होता है, दो इट इज़ यूज्ड नॉट, वो इतना ज़्यादा उनको नहीं चाहिए होता, लेकिन उनमें भी होता है जो विच इज़ अप टू 70। अच्छा, जब ये लेवल 300 से नीचे होने लगता है तो फिर ये तमाम अफेक्ट्स जो मैंने पहले बताए, लो लिबिडो, लो एनर्जी।
मूड ख़राब, इरिटेशन, ये सारी चीज़ें, लो टेस्टोस्टेरोन लेवल, ये सारी चीज़ें होने लगती हैं 300 से बिलो। और बेसिक कहाँ से शुरू होता है? 280 से से लेके 1100 तक। और अगर आप इसको मेंटेन कर सकें, ये जो चीज़ें मैंने बताई हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स, विटामिन डी, जिंजर, प्याज, अनियन वगैरह, ये सारी चीज़ें, ये सलाजीत भी इन्हीं को फ़ायदा पहुंचाती है और लाइक जिनसिंग जैसी चीज़ें भी इन्हीं को बूस्ट करती हैं। और अगर आप इनको सिर्फ मेंटेन रखें तो आप देखिए क्या क्या आप हासिल कर रहे हैं। एनर्जी आप हासिल कर रहे हैं, लिबिडो आपका बेहतर रहता है, आपका मूड बेहतर रहेगा, बाल आपके कम गिरेंगे और आप ज़िंदगी को बेहतर अंदाज में, एनर्जेटिक अंदाज में गुजार सकेंगे, ना कि एक बिल्कुल दबे दबे इंसान जिसमें ताकत नहीं होती, हर वक्त गुस्से में रहता है, इरिटेशन महसूस करता रहता है, सैड सैड सा रहता है। उसके बजाय आपको भी वो आदमी अच्छा लगेगा, आपको भी अपना आप अच्छा लगेगा जब आपका लेवल ये बेहतर होगा और आप बेहतर एनर्जी के साथ ज़िंदा रह सकेंगे, बेहतर ज़िंदगी आप गुजार सकेंगे, बेहतर ज़िंदगी एंजॉय कर सके। अपना ख्याल रखिए। ये दो इम्पॉर्टेंट चीज़ें थी, इम्पॉर्टेंट हार्मोन और important vitamin. Important hormone testosterone level maintain करें और विटामिन डी की अफादियत ऐसी है कि ये बेसिक चीज़ है जिससे ना आपकी हड्डियाँ कमज़ोर होने देती हैं और ना टेस्टोस्टेरोन लेवल कम होता है। मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह।